नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है। जतनपूर में लोग बीमार हो रहे थे। बॉक्टर ने बीमारी का कारण मक्खी को बताया। जतनपूर के पास एक कूरेदान है। उस पर धेर सारी मक्खिया रहती है। वो उरकर सभी घरों में जाती, वहां रखा खाना कर देती। उस खाने को खाकर लोग बीमार हो रहे थे। राजू दूसरी क्लास में पढ़ता है। उसकी मैडम ने मक्खियों की कारण फैलने वाले बीमारी को बताया। राजू ने मक्खियों को भगाने की ठान ली। घर आकर मां को मक्खियों के बारे में बताया। वो हमा वारे खाने को गंदा कर देती है, घर में आकर गंगी फैल आती है, इसे घर से बाहर भगाना चाहिए, राजु बजार से एक फिनाइल लेकर आया, उसके पानी से घर में साफ सफाय गुई, रसोई घर में खाना को डखवा दिया, जिसके कारण मक्खियों को खाना नहीं मिल प स्वयम की सतर्ता से बड़ी बीमारियों से बचा जा सकता है